Hello friends, मैं Rajan, स्वागत है आपका हमारे channel Dileep Tailors and boutique में। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को फुल घेर पटियाला की कटिंग बताने वाला हूं और ये कटिंग मैं आप लोगों को पेपर पे बताऊंगा, मतलब एक फर्मा बनाने के लिए बताऊंगा कि कैसे आप पटियाला का फर्मा बना के रख सकते हो। लंबाई 36 इंच की है, मोहरी 14 इंच का, हिप 36 इंच और आसन 13.5 इंच है। केवल चार मेजरमेंट आप लोगों को बता रहा हूँ और टोटल यहाँ पे मैं आप लोगों को गाइड करूँगा कि किस प्रकार से आप एक पेपर कटिंग पटियाला का बना के रख सकते हो। एक साइज़ मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, हर एक साइज़ का आप इसी तरह से बना के रख सकते हो। तो यहाँ पर चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखना, हमने एक पेपर लिया हुआ है। अब ये जो पेपर है इसको पहले आपको डबल फोल्ड करना है, ये इस तरह से देखो, ठीक है। ये पहले डबल फोल्ड इस प्रकार से करके रख लेना। अब ये डबल फोल्ड करने के बाद ये इस तरह से और एक बार फोल्ड करेंगे, मतलब टोटल चार फोल्ड कर देंगे। स्केल लेंगे और स्केल से यहाँ पर हम सीधा निशान लेंगे, ठीक है, ऐसे ये निशान ले लिए। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, लंबाई नापेंगे। तो लंबाई जब आप नापोगे ना तो यहाँ पर पाँच इंच छोड़ करके आपको लंबाई लेनी है। पाँच इंच क्यों छोड़ना है, क्योंकि कमर बेल्ट पटियाला में अलग से लगता है, ठीक है। पाँच इंच हमने छोड़ा, लंबाई हमें चाहिए छत्तीस इंच का, तो ये छत्तीस इंच हम यहाँ पे निशान लगाएंगे। अब छत्तीस के अतिरिक्त यहाँ पर और कोई भी निशान नहीं लेना है, क्योंकि यहाँ पर जो लंबाई वगैरह का जो भी मार्जिन इंक्लूड होगा ना, वो सब मार्जिन कमर बेल्ट पे हम एक साथ दे देते हैं, तो यहाँ पर आपको अलग से मार्जिन देने की ज़रूरत नहीं है। ये इस प्रकार से हम मिला दिए। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इसको काट देना है, ठीक है, इस तरह से। हमें ज़रूरत इतने का ही है। और इधर ये जो सीधा करने के लिए निशान लगाए थे इसको भी काट देना है, ये ऐसे। अब हमें और पेपर चाहिए। अब यहाँ पे आप लोगों के मन में प्रश्न आ रहा होगा कि सर पटियाला का फर्मा बनाने के लिए तो हमें बहुत बड़े पेपर की ज़रूरत पड़ेगी, हमारे पास अगर इतना बड़ा पेपर नहीं है तब हम कैसे करें। तो आप किसी कपड़े पर भी ये चीज़ कर सकते हो जो मैं बता रहा हूँ, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बड़ा पेपर है तभी आप फर्मा बना के रख पाओगे, कपड़े पर भी बना के रख सकते हो। ये इस प्रकार से बीच से इसको काट देना। अगर आप इसी तरह के फुल घेर पटियाला के पेपर कटिंग्स मंगाना चाहते हैं Dileep Tailors and boutique से, तो आप 28 से 42 का ये सेट मंगा सकते हो फुल घेर पटियाला का, जिसकी कीमत चौदह सौ रुपये है, लेकिन डिस्काउंट में ये आपको सिर्फ और सिर्फ तेरह सौ रुपये में मिल जाएगा। तो डिस्प्ले पे हमारा व्हाट्सअप नंबर चल रहा है, जिन लोगों को फुल घेर पटियाला का ये फर्मा मंगाना है, हंड्रेड परसेंट फिटिंग की गारंटी है, कैश ऑन डिलीवरी आपको मिल जाएगा। डिस्प्ले पे जो व्हाट्सअप नंबर चल रहा है उस पर आप इंक्वायरी कर सकते हैं और ये पेपर कटिंग्स आप ऑर्डर कर सकते हैं। अब देखो, इसको हमने ओपन किया तो ये दो अलग अलग पीस में डिवाइड हो गया, ठीक है। अब हम इसको क्या करेंगे, एक पीस को रखते हैं, एक पीस को हटाते हैं। इसके हिसाब से अब हम कली बनाएंगे। तो पटियाला की कली मतलब सब कुछ होता है उसके लिए। तो अभी इसके लिए हमें एक अलग पेपर चाहिए और बहुत बड़े साइज़ का चाहिए, छोटे मोटे साइज़ में काम नहीं बनेगा। तो ये बड़े साइज़ का पेपर हम लेते हैं और देखो किस प्रकार से सेट करना है कली को, वो यही मेन खेल है, क्योंकि अभी तक जो हमने देखा वो तो बच्चों का खेल था। अभी ये जो है यहाँ पर लॉजिक रहेगा, इसको समझना है आपको।
पहले इस तरह से यहाँ पर निशान लगा देते हैं, ठीक है। उसके बाद इसको भी हटा लेते हैं। और ये जो पेपर है ये बहुत बड़ा साइज़ है, ये देखिए। तो हम क्या करेंगे, पहले यहाँ पर इसको इस तरह से रख करके देखें, बराबर सेट कर लिए, निशान लगा लिए। अब ये तो इसका लंबाई वाला पोर्शन है, यहाँ पर हमें पैर की गोलाई नापनी है। ये नीचे वाले हिस्से पर पैर की गोलाई कितना नापोगे, चौदह इंच है तो हाफ करके सात इंच, ठीक है, और डेढ़ इंच लगभग मार्जिन दे देना। तो ये आपका नीचे वाला पोर्शन बन गया। पैर की गोलाई हमने यहाँ पे नाप दिया, तो ये आप समझ जाइए कि नीचे का पोर्शन हो गया। अब ये यहाँ पर एक निशान लगा देते हैं पहले इस प्रकार से। अब ये निशान लगाने के बाद देखो सीधा सीधा ये समझ लेना कि इतना मार्जिन है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जितना हमारे पास पेपर है ये लास्ट वाले एरिया पे आएंगे, क्योंकि फुल घेर पटियाला का मतलब जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप घेर दे सकें, तो बिल्कुल लास्ट पे आएंगे, पाँच इंच यहाँ पे छोड़ेंगे और हमें आसन चाहिए साढ़े तेरह, तो साढ़े तेरह का निशान इस तरह से यहाँ पे लगा देंगे, ठीक है। ये इस प्रकार से साढ़े तेरह इंच का यहाँ पर हमने निशान लगाया। अब यहाँ पर ये एक इंच दूरी पर, एक इंच सवा इंच पे ये एक निशान पॉइंट आउट करेंगे, जैसे शेप देने के लिए हल्का सा। उसके बाद हम क्या करेंगे, देखो मैं इसको थोड़ा सा दूर से आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखिए, ये इस तरह से यहाँ इंची टेप रखना है और इंची टेप कहाँ रखना है, यहाँ पर। ये देखिए, ये इस तरह से रखने के बाद हम इसमें क्या करेंगे, इस तरह से इस निशान को मिला देंगे, ठीक है। ये ऐसे, ये इतना इसका कली बनेगा। अब यहाँ पे हल्का शेप देना है, बिल्कुल सीधा सीधा नहीं रखना है, इसको हल्का सा शेप देते हुए आएंगे तो ये इस प्रकार से देखो, ठीक है, ये इस प्रकार से आपको शेप देना है इसमें। तो ये इसका कली बनेगा, ये ऐसे रहेगा। देखो इसको अभी हम काटते हैं, फिर आप लोगों को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएगा।
तो ये कली बन गया। उसके बाद ये इस तरह से देखो, ये कली इसमें ज्वाइंट होगा, ठीक है। ये इतना बड़ा कली, इसको कपड़े पर कैसे काटना है वो सब कुछ भी मैं बताऊंगा, लेकिन अभी फ़िलहाल हम इसके लिए पायचा और कमर बेल्ट की कटिंग करते हैं। यहाँ पे कमर बेल्ट देखो, जितना आपका हिप है उसमें टेन इंच आप प्लस करेंगे, जैसे छत्तीस है दस प्लस कर दिए तो छियालीस हो जाएगा, सीधा सीधा टेन इंच प्लस कर देंगे और हाफ करेंगे। यहाँ पे फुल आपको लेने की ज़रूरत नहीं है, हाफ लेना। अब हाफ कैसे लोगे वो भी मैं बता देता हूँ। फोर्टी सिक्स का हाफ ट्वेंटी थ्री, ये इस तरह से। अब इसकी ऊंचाई हम क्या करेंगे, यहाँ पर बेल्ट की ऊंचाई आठ इंच का लेंगे, ये ऐसे, और यहाँ पर भी आठ इंच। अब ये दोनों निशान मिला लेने हैं इस प्रकार से और इसको काट के निकाल देंगे। यहाँ पर देखो ये एक निशान अलग से इस तरह से और देते हैं, ये इतना आपका फोल्ड हो जाएगा समझो ऊपर के हिस्से पर। तो पाँच इंच हम लंबाई में कम रखते हैं इसी वजह से, क्योंकि ये कमर बेल्ट अलग से लगता है, ठीक है। और पाँच इंच हम छोड़ते हैं, लेकिन आठ इंच का कमर बेल्ट काटते हैं क्योंकि हमें सभी मार्जिन वगैरह चाहिए और ऊपर फोल्ड करने के लिए जगह भी चाहिए, इसलिए। तो ये कमर बेल्ट भी कट गया। अब पटियाला में देखो मियानी वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, तो मियानी नहीं बताऊंगा। पायचा की ज़रूरत पड़ती है, तो पायचा हालांकि आप अपने हिसाब से काट सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे बता रहा हूँ ढाई इंच चौड़ा इस प्रकार से। और जितना आपका पैर का गोलाई है उससे आपको ज़्यादा लेना है। पैर की गोलाई मतलब जैसे आप डबल फोल्ड कपड़ा रखेंगे यहाँ पे, तो आपको क्या करना है, पहले सात इंच लेना है। जैसे पैर की गोलाई है चौदह का हाफ करके सात, मतलब ये टोटल चौदह और लगभग डेढ़ से दो इंच आप मार्जिन ले लेंगे, ये इस तरह से। तो ये आपका पायचा निकल जाएगा। पैर की गोलाई से थोड़ा सा एक्स्ट्रा रहना चाहिए, ये बराबर भी रहेगा तो भी चलेगा। इस प्रकार से पायचा के लिए आप कपड़ा कटिंग करेंगे और इसमें जो बकरम लगाएंगे एक इंच, सवा इंच, डेढ़ इंच तक का चौड़ा आप लगा सकते हो। वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप कितना चौड़ा लगाना चाहते हैं बुकरम इसमें जो लगता है पायचा में, ठीक है। ये देखिए, अभी चलिए कपड़े पर इसको किस तरह से कटिंग करना है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो देखो ये हमारे पास एक फैब्रिक है। अब फुल घेर पटियाला बनाने के लिए आपको लगभग लगभग साढ़े तीन मीटर कपड़ा तो आराम से चाहिए। साढ़े तीन मीटर से कम में तो काम बनेगा नहीं। तो ये साढ़े तीन मीटर का कपड़ा है, आराम से साढ़े तीन मीटर से ज़्यादा भी होगा ये। तो इसको देखो बनाना कैसे है मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ।
पहले तो हम मेन पीस को निकालेंगे, जो मेन फैब्रिक समझो, कली को बाद में निकालेंगे। तो इसको क्या करना है, इसको आपको डबल फोल्ड रखना है इस प्रकार से, और यहीं पर ये वाला पीस निकाल लेंगे। अब ये डबल फोल्ड कपड़ा है ना, तो इसको इस प्रकार से ओपन करके रख के निकालेंगे, ठीक है। कपड़ा डबल है इसलिए। तो ये हमारा मेन पल्ला है, इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस तरह से रख करके निकाल लेंगे। ये चीज़ क्लियर कट समझ में आया? डबल फोल्ड निकालोगे तो ऐसे निकालोगे और ओपन करके निकालोगे तो सीधा सीधा निकाल सकते हो। कपड़ा आपका डबल होना चाहिए, क्योंकि ये दो पीस हमें चाहिए, सामने का पल्ला अलग, पीछे का पल्ला अलग। ये समझ में आया? अब जैसे आप कली निकालोगे तो कली निकालने के लिए बता देता हूं, कली आपको चार पीस निकालना है। ये मेन फैब्रिक का हो गया, इसको अलग करते हैं। तो देखो ये जो कली है ना, ये अल्टी पल्टी निकलता है। किस तरह से अल्टी पल्टी निकलेगा मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ। यहाँ पर देखना, ये इस तरह से हमने रखा। अब ये बहुत बड़ा फैब्रिक है ना, ऐसा नहीं है, और बहुत बड़ा पीस हम यहाँ पे कटिंग कर रहे हैं, छोटा मोटा पीस नहीं है। ये इस तरह से पूरा मार्किंग कर देते हैं। एक कली आप यहाँ से निकाल देंगे, ये देखो यहाँ पर हम पूरा मार्किंग कर देते हैं, ठीक है। ये हो गया। इसी को उठा करके, यही कली वाला पीस उठ करके आपका दूसरा उस तरफ निकल जाएगा। ये तो अभी एक निकालें जिसमें दो पीस निकलेंगे, क्योंकि कपड़ा डबल है, तो दो कली इधर से निकला, अब दो कली इधर से इस तरह से निकल जाएगा। देखो ये अल्टी पल्टी इसीलिए मैंने कहा कि एक इधर निकलेगा तो एक इधर निकलेगा। अब ये थोड़ा बहुत नहीं है, कली का जो लेंथ है ना, वो तो आपको पता है कि लंबाई फुल घेर पटियाला की कितनी है, छत्तीस इंच की है। तो वो लंबाई वाला हिस्सा तो आपको समझ में आ गया कि लंबाई इसका छत्तीस इंच का है, ठीक है। अब ये इधर वाला, ये वाला हिस्सा देखो ये कितना है, ये एक टेप हमने वहां रखा और ये लगभग 46 इंचेस है। देखिए थोड़ा बहुत नहीं है, तो ये कली बहुत बड़ा है। ये इस प्रकार से इधर से निकाल लेना, दो कली इधर और दो कली इस साइड में, तो टोटल चार कली इसमें निकल जाएंगे। और उसके बाद जो बचा हुआ कपड़ा है उसमें आप कमर बेल्ट को और पायचा को निकाल लेंगे। तो ये एक बहुत इजी तरीका हो जाएगा आप लोगों को फुल घेर पटियाला बनाने के लिए। अगर आप लोगों को डिफिकल्ट लगता है फुल घेर पटियाला बनाना, तो ये तरीका आप लोग अपना सकते हैं और फ़र्मा बना के आप रख सकते हो। और इस तरह से साढ़े तीन मीटर कपड़ा आप खरीद के या कस्टमर का मंगा करके आप आसानी से इस प्रकार से फुल घेर पटियाला की कटिंग कर सकते हैं और हंड्रेड परसेंट फिटिंग आएगी, किसी भी तरह से आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बाकी मैं Rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।